Welcome to presentation on IDFC First Bank. IDFC First Bank का ये रिजल्ट 30 जनवरी को कल आया है इसमें, और उसके बाद जो पहली बार मार्केट खुलेगी वो एक जनवरी फरवरी को बजट आएगा, उसी दिन वो खुलेगी और उसी दिन जो है इन जो रिजल्ट आए हैं इनका असर शेयर प्राइस में देखने को मिलेगा। इसके पहले एक्चुअली क्या हुआ था, जब भी ईयर एंड में इकतीस दिसंबर के बाद में इन्होंने मार्केट में डिक्लेयर किया था कि इनका CASA में बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है थर्ड क्वार्टर में, और उसका जो है शेयर प्राइस में ऑलरेडी इम्पैक्ट आ चुका है। तो अगर बहुत अच्छे रिजल्ट आने के बाद शेयर प्राइस में कुछ उसका रिएक्शन नहीं मिलता तो उससे हताश होने की या निराश होने की आवश्यकता नहीं है। वो काफ़ी हद तक इसकी जो पॉजिटिविटी जो रिजल्ट में आई है वो मार्केट में उसका जानकारी था और उसी हिसाब से है। इसके पहले क्यू वन रिजल्ट के आने के बाद इसमें जो है पाँच अक्टूबर को हमने पहला इसका एक वीडियो अपलोड किया था और क्यू टू रिजल्ट आने के बाद जो है दो नवंबर को दूसरा वीडियो अपलोड किया था और ये इसके लिए तीसरा वीडियो है। तो स्टार्ट करते हैं स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर के साथ। Fact, figure and opinion in the presentation video are based on information available in different agencies and public domain and published in good faith. Viewer in their own interest may like to uh, cross-check and verify information from concerned source before making any financial commitment. Stock market investment are subject to market risk. Consult your financial advisor before committing any money. IDFX, IDFC First Bank की जितनी भी चर्चा है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा उसका केंद्र बिंदु है उसके जो सीईओ हैं, जो Capital First के सीईओ पहले थे वैद्यनाथन, उन, उन्होंने जो है उस समय जब ये मर्जर हुआ था उस समय आ, कुछ टारगेट वगैरह दिए थे और उनके हिसाब से कैसे उनका प्रोग्रेस हो रहा है उसके बारे में काफ़ी हद तक जो है इसमें वीडियो में जानकारी उस पैरामीटर को लेके दिया हुआ है। और बहुत सारे जो पैरामीटर हैं ज़्यादा से ज़्यादा उनमें वो अपने टारगेट से ऑन ट्रैक हैं या आगे चल रहे हैं। तो यहाँ पे उन्हीं का है pre merger, at merger, post merger achievement के बारे में है। रिटेल फंडेड एसेट का इनका जो है उस समय मार्च अठारह में सात हजार करोड़ थे, फिर नौ हजार करोड़ सितंबर अठारह में, सितंबर अठारह के बाद की जो तिमाही थी उसमें मर्जर हुआ, वो दिसंबर अठारह के रिजल्ट में ये छत्तीस हजार करोड़ हुआ। और इनका जो है टाइम है फ्रेम दिया था कि पाँच साल के अंदर हम इसको एक लाख करोड़ तक ले जाएंगे, तो वो अभी छियासठ हजार छह सौ पैंसठ करोड़ तक आ गए, तो ये ऑन ट्रैक पे है। Retail funded as part percentage of total funded है, दस परसेंट रिटेल था। Actually IDFC bank basically ए था, IDFC था, तो IDFC was basically mean for institutional lending, बाद में रिवर्स मर्ज करके बैंक बना दिया, तो उसमें मोस्टली जो इंस्टीट्यूशनल क्लाइंट थे और उसका जो लेंडिंग में इंस्टीट्यूशनल थी, रिटेल वाला उसमें बहुत ही कम था। Capital First से इसीलिए इसका जो बहुत अच्छा फिट हुआ मर्जर के बाद में, और इतने डायनेमिक इसके सीईओ वैद्यनाथन है जिसकी वजह से जो है इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। रिटेल में जो सेवेंटी परसेंट टारगेट था उसमें सिक्सटी परसेंट तक आ चुके हैं और अभी दो साल ही हुआ है, तीन साल चार साल का समय बाकी है, तो वो बहुत आसानी से ऐसा उम्मीद है कि वो टारगेट जो अचीव कर लेंगे। होलसेल फंडेड एसेट को घटाना है जो तिरपन हज़ार, चौवन हज़ार, छप्पन हज़ार से चालीस हज़ार टारगेट करने का है, तो अभी चौंतीस हज़ार है। ये भी ऑन ट्रैक माना जा सकता है। इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है करीब नील करना है पाँच साल में, तो अभी वो बाईस छब्बीस हज़ार करोड़ से ग्यारह हज़ार करोड़ पे आ चुका है, तो वो धीरे धीरे जो भी ऑन ट्रैक है। और टॉप टेन बोरोवर का जो है लेस देन फाइव परसेंट करना टारगेट है, तो बड़ा कंसंट्रेशन था प्री पहले जो अठारह मार्च अठारह में वो अठारह परसेंट करीब थे, तो अभी सिक्स पॉइंट थ्री आ गया और पाँच साल में करना था पाँच परसेंट के नीचे अभी आ गया, तो ये भी बहुत बढ़िया इसमें प्रोग्रेस है। जी Gross NPA three point three percent थे और उसमें टारगेट था टू पॉइंट टू फाइव, अभी वन पॉइंट थ्री थ्री है। इवन वो परफॉर्मा वगैरह सब फिगर लेने के बाद भी इसके अंदर में है, तो ये भी ऑन टारगेट है। और नेट एनपीए का टारगेट जो वन पॉइंट वन टू था वो जो है वो पॉइंट थ्री थ्री है, बहुत आगे इसमें बोल सकते हैं परफॉर्मा लेने के बाद भी जो है इस तरह का है। जो Provision कवरेज रेशियो है जो सेवेंटी परसेंट टारगेट था पचहत्तर परसेंट पे है। और आगे जो चलते हैं इसमें जानकारी, CASA डिपॉजिट का रेशियो का जो टारगेट था एफ वाई ट्वेंटी फोर में थर्टी परसेंट था और पचास परसेंट उसके बाद अभी ऑलरेडी जो है अड़तालीस परसेंट पे पहुंच गए, तो अचीव्ड। और CASA रिटेल CASA और रिटेल टर्म डिपॉजिट इसका fifty percent F Y twenty four का टारगेट था, फोर्टी सिक्स परसेंट पहुंच गए, ये जो है ऑन ट्रैक है। ब्रांचेस का था आठ सौ से नौ सौ, तो पाँच सौ छिहत्तर ब्रांच हो गई, ये भी ऑन ट्रैक है। उसके बाद ये दूसरे जो एडिशनल अचीवमेंट बाद में रिवाइज गाइडलाइन दिया, customer deposit above five crore as percentage of total consumer deposit अस्सी परसेंट होना तो अठहत्तर परसेंट तक अचीव हो गया। और टॉप ट्वेंटी का डिपॉजिटर का कंसंट्रेशन जो बयालीस परसेंट था उसको लेस देन फाइव परसेंट के आसपास लेके आना था, दस परसेंट तक आ गया, वो भी ऑन ट्रैक है। तो रिस्क का कंसंट्रेशन कम किया कि जैसे एक कोई आपका बोरोवर या एक आपका डिपॉजिटर को कुछ हो गया तो परेशानी हो जाता है, उस तरह की परेशानी नहीं आनी चाहिए। नेट इंटरेस्ट मार्जिन के बारे में पाँच से साढ़े पाँच का टारगेट है, ये वन पॉइंट फाइव से बढ़ा के अभी फोर पॉइंट सिक्स फाइव तक आ गया, ऑन ट्रैक है। कॉस्ट टू इनकम रेशियो 90 परसेंट था, देखिए कितना था, पचपन परसेंट लाने का टारगेट था और ये जो अभी 79 परसेंट है, ये एक्सक्लूडिंग ट्रेडिंग गेन करके है। रिटर्न ऑन असेट पॉइंट वन थ्री से वन पॉइंट फोर, वन पॉइंट सिक्स लाना था, वो पॉइंट थ्री टू है, ये ये थोड़ा धीरे चल रहा है। और रिटर्न ऑन इक्विटी 1.1 से जो थर्टीन से फिफ्टीन परसेंट लाना था, ये टू पॉइंट नाइन टू परसेंट, ये धीरे है, इसमें प्रोग्रेस बहुत तेज प्रोग्रेस नहीं है।
अभी आ, बाकी हाईलाइट जो है तीस जनवरी को जो रिजल्ट आया है उनमें हाईलाइट ये कि रिटेल बुक इंक्रीज चौबीस परसेंट वाई ओ वाई तो छियासठ हज़ार करोड़ जैसा अभी बात किया। उसके बाद retail now constitute sixty five percent of funded loan और पहले फिफ्टी सेवन परसेंट था पिछले साल तिमाही में। होलसेल की जो डिक्रीज करके जो इक्कीस परसेंट हो गई, infrastructure जो छब्बीस परसेंट घट गए वो ग्यारह हज़ार करोड़ के पास है। और रिटेल में वही बात बार बार इसमें रिपीट किया जाएगा, CASA डिपॉजिट जो है वो इंक्रीज हो गई चालीस हज़ार करोड़ और पहले सोलह हज़ार करोड़ थी और इस तरह से जो है ये 150 परसेंट ग्रोथ वाई वाई इसमें देखने को मिली। CASA Ratio इंप्रूव करके अड़तालीस दशमलव तीन एक हो गया जो चौबीस परसेंट होता था, ये भी ऑलमोस्ट डबल हो गया। CASA Ratio इम्प्रूव्ड अगर ये जो है आ, आ, क्या बोलते हैं बीस परसेंट इसमें दिया हुआ है और उसका जो है forty four point six percent हो गया ये दिसंबर ट्वेंटी में दिसंबर नाइनटीन के मुकाबले। एवरेज CASA Ratio है ये और जो ये at the end at the end मतलब थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर को ये है और एवरेज दिसंबर महीने में तो अभी एंड में जो बहुत ज़्यादा डिपॉजिट आ गया इनका अड़तालीस परसेंट तक पहुंच गए। कोर डिपॉजिट जो है वो hundred percent Y Y increase हो गया, अट्ठावन परसेंट अट्ठावन हज़ार करोड़ आ गई। होलसेल डिपॉजिट जो है उनको घटाया जा रहा है और ये जो है टोटल कंज्यूमर डिपॉजिट जो है सेवेंटी सेवन थाउजेंड करोड़ हो गई, जो पहले चौवन हज़ार करोड़ थी। Strong growth in core earning, net interest income growth चौदह परसेंट वाई वाई है और इसी तरह से strong NIM improvement, NIM improve four point six five हो गया, वही चीज़ें हैं। Strong growth in total income, earning excluding trading gain और strong growth in pre provisioning operating profit grew by तेरह परसेंट और जो है Provision जो है वो पाँच सौ पचानवे करोड़ किया है as compare to two three zero five crore ये आ, कम किया Provision. और कोविड का भी जो है तीन सौ नब्बे करोड़ Provision करके रखा है। एक सौ तीस करोड़ प्रॉफिट डिक्लेयर किया, पिछली बार से तिमाही में सोलह सौ चालीस करोड़ लॉस था। असेट क्वालिटी में जो सीक्वेंशियली मतलब Q Q one point six percent से घट के वन पॉइंट थ्री थ्री हो गया, नेट एन पी ए point four three हो गया, से घट के जो है पॉइंट थ्री थ्री हो गया, Provision कवरेज रेशियो सेवेंटी फाइव से फिफ्टी सेवन से जो बढ़ के वाई ओ वाई सेवेंटी फाइव हो गया। तो ये सब इम्पैक्ट का लेने के बाद थोड़ा बहुत इनमें डिटीरियोरेशन आएगा फिगर में। उसके बाद जो असेट बेस है रिटेल का वो बहुत अच्छा फिगर है, उसको हम और डिटेल में नहीं जाएंगे। कैपिटल एडिक्वेसी जो है 14.33 परसेंट है, वो पहले जो है तेरह पॉइंट आठ तीन हो, हो गई अभी, क्योंकि फिर कैपिटल का ज़रूरत पड़ने वाला है।
तेरह पॉइंट आठ भी हो गया है। और ब्रांच नेटवर्क है फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, पाँच सौ इकतालीस ए टी एम इकतीस। वही छः क्वार्टर का डाटा दिया हुआ है, तो अभी टॉप लाइन में जैसे ही इम्प्रूवमेंट आएगा वो ये है चार हज़ार चार सौ, चार हज़ार सात सौ, पाँच सौ, चार हज़ार, चार हज़ार सात सौ, ये सेकंड क्वार्टर थर्ड क्वार्टर में तो वो देखने को मिलेगा। और ओनली थिंग यह है आपका जो Gross NPA घटा घट गया है और नेट एनपीए में काफ़ी अच्छा कंट्रोल में आया। उसके बाद ये क्वार्टरली जो इनकम परफॉर्मेंस है उसमें वही है कि इंटरेस्ट इनकम इस बार कम हुआ, एक्सपेंस भी कम हुआ, तो नेट इंटरेस्ट इनकम जो है वो चौदह परसेंट बढ़ गई है, ऑपरेटिंग इनकम और तैंतीस अठारह परसेंट बढ़ी, और इसमें जो प्री प्रोविजनिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो तेरह परसेंट बढ़ी, Provision घटा दिया है उसके लेके जो है प्रॉफिट नजर आया। क्यू क्यू में भी मार्जिनल इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। नाइन मंथ का देखते हैं तो नाइन मंथ में भी इनकम में चौबीस परसेंट बढ़ गया नेट इंटरेस्ट इनकम, और जो है आपका profit pre provisioning operating profit पचपन परसेंट बढ़ गया, पंद्रह सौ करोड़ से चौबीस सौ करोड़ है। Provision फिफ्टी परसेंट है और जो है टैक्स करके ये तीन सौ चौबीस करोड़ प्रॉफिट नजर आ रहा है बॉटम लाइन में। प्रोडक्ट ऑफरिंग का देखते हैं तो ये सभी प्रकार के प्रोडक्ट ऑफर करती है बैंक, जो से loan against property, business loan, consumer durable two wheeler loan, home loan, micro enterprise loan, commercial vehicle और ये सब कार वगैरह सबका। और नया जो इसमें जो चीज़ इन्होंने लॉन्च किया है जो गेम चेंजर साबित होगा वो है credit card like no other. तो क्रेडिट कार्ड ऐसे तो इंडस्ट्री में है, लेकिन उन्होंने जो इसमें अपना यूएसपी रखा है वो रखा है life time free no annual fees और no change no charge for spend up to ten percent. उसके बाद डायनेमिक इंटरेस्ट रेट है नौ परसेंट से लगा के छत्तीस परसेंट तक। तो ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि दूसरे छत्तीस से अड़तालीस परसेंट दूसरे जो कंपटीटर हैं वो चार्ज करते हैं, अगर ये नौ परसेंट चार्ज करेंगे तो इनको अच्छा बहुत बड़ा मार्केट जो है इसका मिलेगा, ऐसा आ, मान के अजम्पशन करके चल सकते हैं। तो इस तरह का अड़तालीस दिन का इसमें दिया हुआ है जो रोटेट रिवॉल्विंग क्रेडिट होता है क्रेडिट कार्ड में। उसके अलावा ये छः परसेंट वगैरह ये सब दिया हुआ है जो नॉर्मल आपकी सर्विसेज होती हैं, सेविंग अकाउंट वगैरह और ऑनलाइन सर्विसेज है। और जब भी रिटेल का परसेंटेज का जहाँ तक सवाल है, और retail as a percentage, retail loan as percentage total loan improved to sixty five percent ये है, और including P S L about otherwise it is sixty percent जो है अभी इस क्वार्टर में आ गया। जो दस परसेंट होता था मार्च अठारह में, से सिक्सटी परसेंट तक ये जो है बढ़ के आया है। और consumer loan and SME loan ये मिला के जो छियासठ हज़ार करोड़ तक आया, जो कि सात सौ अभी अब देखिए मर्जर के समय बत्तीस हज़ार करोड़ था, करीब डबल हो गया। उसके अलावा जब होलसेल को जो घटाने में लगे हुए हैं नौ हज़ार करोड़ आ गया, तो इनका टारगेट है कि दस हज़ार करोड़ के आसपास ये इसमें उसको रखेंगे। और ये इंफ्रास्ट्रक्चर इसको ख़त्म कर देने का प्लान है इनका। इसमें भी जो ग्यारह हज़ार छः सौ है करोड़ अभी बैलेंस है, वो घटाते घटाते छब्बीस हज़ार करोड़ से घटाते आ रहे हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे जो फंडेड असेट का ब्रेकअप है तो रिटेल फंडेड असेट जो है वो 11 परसेंट क्यू क्यू ग्रोथ है और वाई ओ वाई में 24 परसेंट ग्रोथ है छियासठ हज़ार करोड़ में। और होलसेल में जो माइनस है, ये जो कि इंफ्रा में माइनस छब्बीस परसेंट है, होलसेल में माइनस इक्कीस परसेंट है और इस तरह से जो है टोटल फंडेड असेट में एक परसेंट का वाई ओ वाई ग्रोथ, तीन परसेंट क्यू क्यू ग्रोथ। और रिस्क का क्या है, जो कंसंट्रेशन है, तो concentration risk on asset side में जो है 12.8 परसेंट था टॉप टेन बोरोवर का, तो अभी 6.3 में ले आया, पाँच परसेंट के नीचे लाने का इसका प्लानिंग है। और असेट क्वालिटी जो है रिटेल असेट क्वालिटी अच्छा है उसमें, वो जो पहले भी स्लाइड में दिया हुआ है, जो इसमें G N P one point three और ये जो है N N P point three three और Provision कवरेज सेवेंटी फाइव परसेंट इस तरह का है। कोविड रिलेटेड Provision करने से जो ये जो अभी घट रहा था, ये जो डॉटेड लाइन डॉटेड लाइन में दिया हुआ है उस तरह का आएगा। और परफॉर्मा G N P है four point one eight percent ऐसी बात हो रही है। अभी देखिए फाइनली क्या फिगर आती है। और ये असेट क्वालिटी का देखेंगे, जो रिटेल लोन का जो मॉडल है लार्जली होलसेल थी होती थी IDFC Bank जो शुरू में थी, वो फर्स्ट आने के बाद जो है रिटेल फोकस किया और उस तरह से उनका जो है Gross NPA नेट एनपीए जो है ये घटा है काफ़ी। इसके बाद जो है आप देखेंगे यहाँ पे उसी चीज़ फिगर को रिटेल लोन को टेबुलर फॉर्म में दिया है। और ये जो है ये एवरेज जो रिटेल Gross NPA और नेट एनपीए इस तरह के डाटा है रिपोर्ट किए जो। और रिटेल लाइबिलिटी साइड में जो है, लाइबिलिटी साइड में ट्वेंटी सिक्स सेवेंटी सिक्स परसेंट तक जो पहुंच गए इसमें। और पहले जो था ये स्टार्ट किया था बीस परसेंट से total customer deposit excluding CD. CASA deposit का देखिए क्या ग्रोथ मिल रहा है, पाँच हज़ार करोड़ से चालीस हज़ार करोड़ तक गए, तो इतना आ, ये जो चार और चार छः सात जो आठ नौ क्वार्टर के अंदर इतना ग्रोथ देखने को मिला है। और वाई ओ वाई एक सौ पचास परसेंट का ग्रोथ बहुत काबिल तारीफ है। स्ट्रॉन्ग CASA Ratio से अड़तालीस परसेंट मिला है, बहुत अच्छा है। बाकी बैंक तो चालीस में पहुंचने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। और आपका ये जो है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट जो है उसको घटाते जा रहे हैं, तो इसमें अभी जो ये क्वार्टर में बढ़ा है तो इसका कहना है कि दस हज़ार करोड़ के आसपास इसको मेंटेन करेंगे। तो पाँच हज़ार चार सौ करोड़ आ गया था तो छः हज़ार छः सौ करोड़ अभी है, तो दस हज़ार करोड़ पर फाइनली लॉन्ग टर्म इनका टारगेट है।
उसके बाद रिस्क ऑन लाइबिलिटी जो है टॉप ट्वेंटी डिपॉजिटर उनका कितना होना चाहिए, चालीस परसेंट होता था, वो घटा के जो है नौ परसेंट तक आया और इसको भी पाँच परसेंट के अंदर लाने का इनका टारगेट। बैलेंस शीट में यही दिखाया है कि जो इनका जो रिटेल फंडेड एसेट है उसमें ग्रोथ हो रही है और होलसेल फंडेड में डी ग्रोथ है, जो टारगेट है कंपनी का। और नेट इंटरेस्ट मार्जिन में जो इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है वो देखिए प्री मर्जर 1.56 से जो अभी बढ़ा के 4.65 परसेंट तक आ चुका है थर्ड क्वार्टर में, और धीरे धीरे जो है 4.5 4.5 तीनों क्वार्टर में इस बार है। तो और फर्दर इम्प्रूवमेंट करने की जैसे डिपॉजिट बढ़ेंगी तो उसमें हो जाएगा। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 14.33 परसेंट है, ये देखिए यहाँ पे, और इसमें पिछले बार से थोड़ा घट गया क्योंकि जैसे रिक्वायरमेंट कैपिटल का बढ़ता रहेगा जैसे बैंक एक्सपेंड करेगी। ये शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखते हैं तो 40 परसेंट जो मेन जो इनका प्रमोटर थी IDFC, जिसका प्रमो IDFC Bank था, वो उनका 40 परसेंट होल्डिंग है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का गवर्नमेंट का 4.6 परसेंट है, और उसके अलावा जो बड़ा निवेशक इसमें वारबर्ग पिंकस ने 10 परसेंट होल्डिंग ये अभी इन्होंने क्यूआईपी के थ्रू उनको दिया हुआ था, और बाकी अच्छे शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी लोग हैं इसमें। H D F C life, Bajaj, Aditya Birla, I C I C I Prudential Life, ये सब लोगों का निवेश कंपनी में इंटरेस्ट है और उन्होंने निवेश किया हुआ है। ग्रोथ स्ट्रेटजी के बारे में अगर बोलते हैं तो बैंक का क्या है कि रिटेल लोन असेट छत्तीस हजार करोड़ से बढ़ा के एक लाख करोड़ करना पहले शुरू में बताया, जो bank plan to wind down loan to infra to nil in five year और plan to reduce loan to wholesale to चालीस हजार करोड़। और जो बाकी जो डाइवर्सिफिकेशन में है तो इसमें जो है रिटेल बुक कंपोजिशन जो है सत्तर से अस्सी परसेंट तक जो उसको ले जाना है, और ग्रोस यील्ड जो है साढ़े तेरह परसेंट तक जो है नेक्स्ट फाइव ईयर के अंदर ले जाना है। हाउसिंग लोन में भी ये लोग अभी बहुत तेज़ रफ्तार से काम कर रहे हैं। CASA ग्रोथ में जो है इनका जो है चालीस पचास परसेंट तक का अभी अड़तालीस परसेंट हो गया। और लाइबिलिटी डाइवर्सिफिकेशन का जहाँ तक सवाल है तो उसमें ये जो है पचास परसेंट तक जो है इसको ले जाने का है और बाद में पचहत्तर परसेंट तक ले जाने का प्रोग्राम है। बैंक ब्रांच एक्सपेंशन छः सौ सात सौ तक करने का है और NIM का जो टारगेट है पाँच से साढ़े पाँच परसेंट नेक्स्ट फाइव ईयर में, cost of fund better management करके। असेट क्वालिटी जो है ninety percent retail loan book और bank constitute loan book brought from erstwhile Capital First. तो आठ साल में बहुत अच्छा उधर काम किया इन्होंने और कॉस्ट टू इनकम भी इम्प्रूव करके जो अभी पचास पचपन से अभी डाउन हो गया ये जो है पचास से पचपन परसेंट के अंदर लाने का इसका प्रोग्राम है। रिटर्न ऑन एसेट 1.4 से 1.6, रिटर्न इक्विटी 13 से 15 परसेंट, इस तरह के टारगेट हैं। तो जैसा इसमें देख रहे हैं, जैसी जो दिसंबर से जनवरी में 21 में आया है तो शेयर प्राइस में एकदम जो है पहले जो 35-36 की रेंज में रहता था एकदम 50 से बावन की रेंज में चला गया। और पुराना जो है जो हाई था, जो पिछले साल जो गिरावट आई थी उसके आगे वो पहुंच चुका है, because जो है CASA में जो है बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट और इन्होंने जो क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया दो यूएसपी का जो नजर आ रहा है। तो ये जानकारी था पूरा IDFC First Bank के बारे में। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छा लगेगा और आपके काम में आएगा। बहुत अच्छा एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए एक अच्छा बैंक है जिसके बहुत डायनेमिक सीईओ हैं और जो है जो इस तरह की उनका गेम चेंजिंग पॉलिसी है। तो उम्मीद है कि ये पाँच से दस साल के लिए अगर यदि आपको निवेश करने के लिए आ, कुछ सोचना है तो ये उनमें एक बहुत ही प्रॉमिसिंग स्टॉक आपके लिए हो सकता है। तो आपको वीडियो में दिया हुआ जानकारी अगर अच्छा लगा तो आप उसको सब लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके अलावा BeauSancy टू हमारा ट्विटर हैंडल है, वहाँ पे हमारे सारे वीडियो और संबंधित जानकारी सब मिलेंगी। कुछ आपको और एडवाइस उस, उस डाउट है, क्वेरी है तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में लिखिए या तो ट्विटर पे हमको कमेंट लिखिए, उसका हम जरूर जवाब देंगे। Thank you.